Hi friends, welcome back my channel. आज हम बनाएँगे व्रत में खाने वाला फलाहारी आलू का पराठा। इसके लिए मैंने लिए हैं चार बॉयल्ड आलू। इसे मैंने ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लिया है और अब इसे हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और इसके बाद मैंने लिया है कुट्टू का आटा। अगर आपके पास कुट्टू का आटा ना हो तो आप राजगिरे का आटा या सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हैं। इसे मैंने एक कप अभी डाला है, अगर कम लगेगा तो बाद में और डाल लेंगे। और ये अब मेरे पास मूंगफली है भुनी हुई, इसका छिलका उतार कर मैंने इसे पीस लिया था। दो चम्मच के करीब मैंने इसे डाल दिया है। और ये भुना हुआ जीरा है एक चम्मच, इसे भी मिक्स कर देंगे। और ये ग्रेटेड अदरक है और ये एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च है। सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और हरी धनिया ऊपर से डाल देंगे। और ये खाने वाला, व्रत में खाने वाला जो नमक होता है ना, सेंधा नमक, वही है। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे भी डाल दें। और इस तरह से हम इसे अच्छे से इसका एक डो तैयार करेंगे। बस इसमें हमें आटे की तरह बहुत ज़्यादा गूंदना नहीं है। धीरे धीरे इस तरह से हमें इसे बस एक जगह इकट्ठा करना है और इस तरह से हम इसे धीरे धीरे एक जगह जब इकट्ठा कर देंगे ताकि ये इस तरह से करने से ये स्टिकी नहीं होता है। अगर हम आटे की तरह गूंदेंगे तो ये स्टिकी हो जाता है। अभी मुझे कुछ आटा कम लग रहा था तो थोड़ा सा मैंने आधा कप आटा और मिक्स कर दिया है। आप देख लीजिएगा, अगर आपको कम लगे तो आप मिक्स कर सकते हैं। और इस तरह से हम इसे मिक्स करके इस तरह से इकट्ठा कर देंगे और अब इसमें एक चम्मच घी लगा देंगे ताकि ये स्टिकी ना हो। अब इसे तीन मिनट के लिए रख देंगे, बहुत देर इसे हम रेस्ट नहीं देंगे। और इस तरह से इसको रख देंगे। इसके बाद हम अपनी फलाहारी चटनी बना लेते हैं। चटनी बनाने के लिए मैंने लिया है हरी धनिया और ये मेरे पास है पुदीने की पत्तियाँ, इसे भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। और अब ये मूंगफली है भुनी हुई, इसका छिलका मैंने उतार लिया था। थोड़ा सा अदरक और एक हरी मिर्च, एक चम्मच जीरा और ये एक टेबल स्पून दही है। और ये मेरे पास डेसिकेटेड नारियल था, इसे भी मैंने डाल दिया है। अगर आप पसंद करते हो तो डाल दें। नमक, थोड़ा सा पानी डालकर हम इसकी चटनी बना लेंगे। और ये देखिए चटनी रेडी है। अब हम आटे को देख लेते हैं। हाँ, आटा भी अब परफेक्ट रेडी है। अब इसकी हम एक लोई तोड़ेंगे और इस तरह से हम इसका एक पेड़ा बना लेंगे। और अब हम इसे हाथों की हेल्प से इस तरह से इसे हम बढ़ाएँगे। ये आटा फ्रेंड्स क्या होता है कि ये इसमें आलू मिक्स होता है, इसलिए इसे बनाने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, इसलिए इसे हम ऐसे ही पहले बढ़ाएँगे हाथों से। और इस तरह से जब हम हाथों से इसे थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, इसके बाद फिर हम दोनों हाथों में लेके इसे इस तरह से टैप करके भी बढ़ा सकते हैं। जितना आपसे इजली बढ़ जाए आप इस तरह से कर लें। इसके बाद आप इसे रोल करें।
और अब ये देखिए, इसे मैं हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा रोल कर दूँगी। इसे घुमाएँ नहीं, हाथों के हेल्प से ही इसे घुमाएँ। और इस तरह से जहाँ मोटा लग रहा है, वहाँ से हम इसे पतला करके थोड़ा सा रोल कर देंगे और एक साइज़ बना लेंगे। अब अगर आपको इस तरह से बनाने में कुछ प्रॉब्लम हो तो मैं आपको दूसरा तरीका भी बताऊँगी आगे। और इसे हम साथ में ही सेकते जाएँगे, इसे हम इकट्ठा करके नहीं रखेंगे। और ये देखिए, जब एक तरफ़ आपका अच्छे से सिक जाए तब आप इसे पलटें और घी लगाकर या तेल लगाकर जो भी आप व्रत में खाते हो, इस तरह से हम पराठा इसका सेक लेंगे। दोनों तरफ़ से घी लगाएँगे और लगाते हुए इसे हम दोनों तरफ़ से सेकेंगे ताकि ये हमारा अच्छा करारा पराठा बनकर रेडी हो। बस हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसे हमें बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्के हाथों से ही प्रेस करके पराठा सेकना है क्योंकि ये बहुत जल्दी टूट जाता है। और इस तरह से हम इसे फिर से पलट लेंगे और ये देखिए एक तरफ़ से हमारा पराठा बिल्कुल अच्छे से सेक चुका है अच्छा कलर आ चुका है। और ये देखिए सारी तरफ़ से इसे चारों तरफ़ से दबाएँगे और ये देखिए हमारा पराठा बिल्कुल रेडी है। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ, इस तरीके से भी हम पराठा आसानी से बना लेंगे और सारे पराठे इस तरह से बनाने पे एक साइज़ के बनेंगे। इस तरह से हम इसमें थोड़ा सा आटा लगाएँगे और ये देखिए सूखा आटा ऊपर से लगा लेंगे ताकि ये स्टिक ना हो। अब इसे हम रोलर की हेल्प से इस तरह से रोल आउट करेंगे। जितना शेप आपको चाहिए आप बढ़ा लें। और इसके बाद अगर आपके पास जैसे ढक्कन होता है ना, किसी डिब्बे का ढक्कन या किसी टिफ़िन का ढक्कन, आप ले लें और इस तरह से इसके ऊपर रख के इसे हम प्रेस कर देंगे। जो एक्स्ट्रा है उसे हम निकाल देंगे और आटे में मिला लेंगे, दोबारा से पराठे बना लेंगे और इसे हम तवे पे डालकर फिर से पराठा बनाकर सेक लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से पराठा बनाना थोड़ा सा इजी हो जाता है और हमारे जो पराठे हैं, सारे पराठे एक साइज़ के बनते हैं। इस तरह से इसे भी मैंने घी लगा लिया है और घी लगा के दूसरी तरफ़ भी मैंने इसे घी लगा के पलट लिया है और अब अच्छे से हम इसे प्रेस करके सेक लेंगे। बस ध्यान रहे, हल्के हाथों से ही प्रेस करना है। और इस तरह से ये देखिए हमारा दूसरा पराठा भी बिल्कुल रेडी है। ये पराठे बहुत ज़्यादा फूलते नहीं हैं, कोई फूल जाता है तो कोई नहीं भी फूलता है, इसलिए इसमें टेंशन न लें, पर ये खाने में बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? इसे आप बनाएँ और कमेंट करके बताएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दें। Thank you.